Hello aspirants, I welcome you all at Parcham classes. आज की क्लास में देखिए हम state legislature करेंगे। अभी तक हम लोग यूनियन गवर्नमेंट की बात कर रहे थे, यूनियन एग्जीक्यूटिव्स कौन-कौन से होते हैं, प्राइम मिनिस्टर, प्रेसिडेंट, इन सब के बारे में हम लोगों ने डिस्कस कर लिया। पूरा पार्लियामेंट हम लोगों ने समझ लिया, Parliamentary Committee हम लोगों ने कर ली और उनके एमसीक्यूज भी कर लिए हैं। जिसको नहीं पता, इसी प्लेलिस्ट के अंदर जो हमारी Polity की प्लेलिस्ट है उसमें आपको ये सब चीज़ें मिल जाएंगी। आज की क्लास से मैं आपको State legislature की तरफ लेके जा रही हूँ, यानी कि मैं राज्यों की तरफ लेके जा रही हूँ। जितने भी स्टेट्स हैं वहाँ की खुद की एक विधानसभा होती है जहाँ पे स्टेट से रिलेटेड क्वेश्चंस बनते हैं, जहाँ पे स्टेट से रिलेटेड, अ, लॉज बनते हैं। ठीक है, वो जो लॉ बनेगा वो केवल उसी स्टेट के अंदर एप्लीकेबल होगा। यूनियन गवर्नमेंट जो स्टेट, अ, को जो लॉ बनाती है वो ऑल ओवर इंडिया एप्लीकेबल होता है, लेकिन State legislature जो लॉ बनाती है वो केवल उसी स्टेट के अंदर एप्लीकेबल होगा जिस स्टेट की लेजिस्लेचर ने वो बनाया है। एक बार दोनों में कंपैरिजन देख लेते हैं, फिर उसके बाद आपको कुछ और महत्वपूर्ण जानकारी देंगे। देखिए होता क्या है, जिस तरीके से यूनियन गवर्नमेंट के अंदर क्या-क्या है, लोकसभा है, राज्यसभा है और प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया है, इसी तरीके से State legislature में, State legislature यानी राज्य विधानसभा के अंदर क्या है, Legislative assembly है जिसको हम विधानसभा कहते हैं, Legislative assembly, Legislative council जिसको हम विधान परिषद कहते हैं, ठीक है, विधान परिषद। और जैसे यहाँ प्रेसिडेंट है ऐसे यहाँ गवर्नर होते हैं। ये राज्यसभा और Legislative council और लोकसभा और Legislative assembly. जो लोग legislative assembly में बैठे हैं, जो लोग यहाँ बैठे हैं, उनको हम क्या कहते हैं, ये कौन है, ये एमएलए है। Legislative assembly में जो लोग बैठते हैं उनको हम क्या कहते हैं, वो एमएलए है। लोकसभा में और राज्यसभा में जो लोग बैठते हैं उनको हम क्या कहते हैं, वो एमपी है। ठीक है, वो कौन है, एमपी है, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है। यहाँ पे जो बैठे हैं ये, ये दोनों कौन कहला रहे हैं, एमपी कहला रहे हैं। यहाँ जो बैठे हैं वो कौन है, एमएलए। और यहाँ जो बैठे हैं उनको हम क्या कह रहे हैं, MLC, member of legislative council. तो इस तरीके से अलग-अलग सदन बने हुए हैं प्रत्येक स्टे-, State legislative assembly के अंदर, यानी State legislature के अंदर। अब देखो राज्यसभा तो एक परमानेंट चैम्बर है और ये होता ही है यूनियन के अंदर, लेकिन जो Legislative council है जरूरी नहीं कि हर स्टेट के अंदर हो। केवल छह राज्य ऐसे हैं जहां पे Legislative council है, ओनली सिक्स स्टेट्स के अंदर Legislative council है। यानी मैं क्या कह सकती हूँ, every state is not bicameral. हर राज्य द्विसदनात्मक नहीं है, दो सदन नहीं है हर राज्य के अंदर, बाईकैमरल प्रत्येक राज्य नहीं है। केवल सिक्स स्टेट्स ऐसे हैं जो बाईकैमरल है, बाकी जितने भी स्टेट हैं वो सब यूनिकैमरल है। यूनिकैमरल मतलब एक ही हाउस है और वो हाउस कौन सा है, Legislative assembly है। Only six states are bicameral, छह राज्यों के अंदर ये दोनों हाउस हैं, Legislative assembly भी और Legislative council भी। ठीक है, इतनी बातें आपको समझ आ गई होंगी।
अब आगे बढ़ने से पहले आपको कुछ हमारी parcham ऐप के बारे में बता देते हैं। parcham ऐप में करंट अफेयर रफ्तार जो जबरदस्त एक इनिशिएटिव आया है parcham ऐप पर, आप लोग इसके अंदर इनरोल कर सकते हैं। मैं बता दूं इसमें क्या होगा। इसमें जनवरी 2023 से लेके जून 2023 तक की जितनी भी करंट अफेयर्स हैं important, state news, national news, international news, finance की, इकोनॉमी की, index, ranking, obituaries, books, authors, सब कुछ, अपॉइंटमेंट, सब कुछ, उन सब की हेडलाइंस आपको एक जगह मिल जाएगी। यानी अगर आपको रिवाइज करना है, क्विक रिवीजन आपको करनी है अपनी पढ़ाई की, तो आप या आपके पास समय कम है और नज़दीक है आपका कोई एग्जाम, तो आप लोग इस हमारे इनिशिएटिव का फ़ायदा ले सकते हैं। ठीक है, तो ये करंट अफेयर रफ्तार जनवरी 2023 से जून 2023 यानी लगातार छः महीने की सारी कंपाइलेशन आपको एक जगह मिल जाएगी। अब कुछ बैचेस के बारे में बात करें तो आपको पता है हमारा SSC जनरल अवेयरनेस का एक कोर्स चल रहा है, ठीक है, जिसके अंदर सारा हिस्ट्री, ज्योग्राफी, polity, इकोनॉमी सब कुछ आपको मिल जाएगा रिकॉर्डेड फॉर्मेट में। एक SSC इकोनॉमी का कोर्स चल रहा है जिसको मैं करवा रही हूँ बिल्कुल जीरो से हाई लेवल तक। एक SSC Polity का कोर्स चल रहा है जो मैंने करवाया है बिल्कुल बेसिक से हाई लेवल तक। सभी कोर्सेज अभी रिड्यूस्ड प्राइस पे है, आप लोग इनरोल कर सकते हो बिना किसी देरी के। ठीक है, अब हम देखते हैं ये State legislative assembly के बारे में। जो State legislative assembly होती है, ठीक है, जो State legislature होता है, ये पार्ट सिक्स के अंदर आता है। किसमें? पार्ट सिक्स में आता है। ठीक है, आर्टिकल 168 से लेके 212, आर्टिकल 168 से 212 तक से ये डील करता है, 168 से 212 तक से ये डील करता है और ये पार्ट सिक्स के अंदर आता है। अब दो हाउसेज मैंने आपको बताए, कौन कौन से? एक हो गया legislative assembly जिसको हम लोकसभा से कंपेयर करते हैं यूनियन लेवल पे, ठीक है, legislative assembly, और एक हो गया Legislative council, Legislative council, ठीक है, ये ओनली सिक्स स्टेट्स के अंदर है, ओनली सिक्स स्टेट्स के अंदर है। अब आपके दिमाग में क्वेश्चन आएगा, मैम क्या ये छह स्टेट्स को स्पेशल है क्या जिन्होंने ये बनाई हुई है? ऐसा कुछ भी नहीं है। कोई भी राज्य अपने यहाँ पे Legislative council बना सकता है और कोई भी राज्य बनी हुई Legislative council को हटा भी सकता है। ये सारा प्रोसीजर आपको constitution of india में दिया हुआ है। हम एक बार प्रोसीजर देख लेते हैं कि Legislative council बनाने का और हटाने का क्या प्रोसीजर होता है। ठीक है, तो देखो Legislative council, मान लीजिए हरियाणा गवर्नमेंट चाहती है कि हमारे यहाँ पे Legislative council बने, ठीक है, तो हम लोग क्या करेंगे, हमारी जो विधानसभा है, जो हमारी State legislative assembly है, जो हरियाणा की State legislative assembly है, मतलब जो फर्स्ट हाउस है, वहां पे एक रिजोल्यूशन आएगा Legislative council के लिए, वहां पे एक रिजोल्यूशन आएगा और एब्सोल्यूट मेजॉरिटी से ये रिजोल्यूशन पास किया जाएगा। अब आप कहोगे मैडम एब्सोल्यूट मेजॉरिटी क्या था, वो अब आपको टाइप्स ऑफ मेजॉरिटी में जाके देखना होगा। मैं जानबूझ के नहीं बता रही, एटलीस्ट आप लोग रिवाइज तो करोगे। एब्सोल्यूट मेजॉरिटी से ये रेजोल्यूशन पास करना पड़ेगा। जब ये एब्सोल्यूट मेजॉरिटी से रेजोल्यूशन पास हो जाएगा तो अब ये मैटर पार्लियामेंट को सेंड किया जाएगा कि हमारी विधानसभा चाहती है कि यहाँ पे Legislative council बनाई जाए। अब ये प्रेसिडेंट की मर्जी है, ये पार्लियामेंट की मर्जी है कि पार्लियामेंट इसको एक्सेप्ट करे या रिजेक्ट कर दे। हो सकता है पार्लियामेंट आपकी बात ना भी माने, लेकिन अगर पार्लियामेंट आपकी बात मान लेती है तो आपके यहाँ पे Legislative council बन जाएगी। इसी तरीके से सेम प्रोसीजर Legislative council हटाने का होता है। तो Legislative council बनाया भी जा सकता है और हटाया भी जा सकता है। ठीक है, तो ये सब बातें अभी तक हमने की। हम एक बार अपनी स्लाइड्स देख लेते हैं। देखो आर्टिकल 168 से वन, टू वन टू की बात कर रहे हैं, जिसमें organisation, composition, duration, officers, procedures, privileges, power, सब कुछ इसके अंदर डील करेंगे इन सब आर्टिकल्स के अंदर। आर्टिकल 168 क्या कह रहा है कि लेजिस्लेटर जो होता है स्टेट का, वहां पे क्या-क्या होता है। कह रहा है हर स्टेट के अंदर लेजिस्लेचर होगा, फिर गवर्नर भी होगा, लेकिन बिहार, महाराष्ट्र, कर्नाटका, उत्तर प्रदेश, तेलंगाना और आंध्र प्रदेश, ये छह स्टेट ऐसे हैं जहां पे Legislative council भी है। बिहार, महाराष्ट्र, कर्नाटका, उत्तर प्रदेश, तेलंगाना और आंध्र प्रदेश। ठीक है, बाकी सभी राज्यों के अंदर केवल एक हाउस है। इन अदर स्टेट्स बाकी सभी राज्यों के अंदर एक हाउस है। ठीक है, ये बात 168 में दी हुई है। ये कौन-कौन से स्टेट हैं? यहाँ पे आप जम्मू कश्मीर को भी देख रहे हो। जम्मू कश्मीर पहले था लेकिन अब नहीं है, क्योंकि ये, ये अब एक यूटी बन गया है। मैंने जानबूझ के यहाँ जम्मू कश्मीर मेंशन किया है क्योंकि स्टूडेंट 6 और 7 में कंफ्यूज रहते हैं। तो आपका आंसर 6 ही है। इंडियन कौन-कौन से स्टेट, कितने स्टेट बाई कैमरल है? 6 स्टेट्स बाई कैमरल है। आंध्र प्रदेश, महाराष्ट्र, बिहार, कर्नाटक, तेलंगाना और उत्तर प्रदेश, ये 6 राज्य बाई कैमरल है। जम्मू कश्मीर पहले था लेकिन ये अब एक यूटी बन गया है। इसके बाद आर्टिकल 169 ये बताता है कि Legislative council को कैसे बनाया जाएगा, क्रिएट किया जाएगा और कैसे इसको एबॉलिश किया जाएगा। ये पूरा प्रोसीजर मैंने आपको अभी बताया है। और यहाँ पे एक और बात लिखी गई है कि जब आप Legislative council बनवा रहे हैं या हटवा रहे हैं, वो कोई कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट नहीं माना जाएगा। ठीक है, ऐसा नहीं है लोकसभा राज्यसभा दोनों से अलग-अलग हाउसेस से पास हो रहा है वो फिर प्रेसिडेंट से सिग्नेचर कर रहे हैं, ऐसा नहीं होगा। ठीक है, वो कोई कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट नहीं माना जाएगा आर्टिकल 368 के अकॉर्डिंग। तो ये बात यहाँ पे लिखी हुई है। ठीक है, इसके बाद ये भी मैंने आपको बताया कि पार्लियामेंट इस बात को एक्सेप्ट करे, रिजेक्ट करे, इनके ऊपर बाइंडिंग नहीं है। ये पार्लियामेंट की मर्जी है कि legislative assembly की बात माने या ना माने। अब legislative assembly में कितने मेंबर्स होते हैं और क्या इसका कॉम्पोजिशन होता है उसकी बात करते हैं। आर्टिकल 333 के अंदर यानी आर्टिकल 333 के अंदर इसके कॉम्पोजिशन की बातें लिखी गई है। ठीक है, ये क्या कहता है? कहता है कि 500 से ज्यादा मेंबर्स नहीं हो सकते, मतलब मोर देन मैक्सिमम कितने हैं 500, और मिनिमम कितने मेंबर्स हो सकते हैं इसके अंदर, मिनिमम हो सकते हैं 60। पर कुछ लेजिस्लेचर ऐसे हैं जहां पे 60 से कम लोग भी हैं, जहां पे 60 से कम, अ, सदस्य भी हैं, कम एमएलए भी हैं, वो क्योंकि बहुत छोटे राज्य हैं और जहां पे पॉपुलेशन बहुत ही ज्यादा कम है। तो maximum 500, minimum 60 in legislative assembly. बिल्कुल ध्यान से सुनोगे, मैंने क्या बताया, legislative assembly के बारे में बताया, विधानसभा के बारे में बता रही हूँ। मैक्सिमम कितने 500, मिनिमम कितने 60। अब Legislative council के अंदर मैक्सिमम कितने, 1/3 ऑफ legislative assembly. यह रेशो है, रेशो है ये, नंबर्स में नहीं बताया, सीधा क्या बताया कि 1/3 ऑफ legislative assembly और मिनिमम कितने 40, मिनिमम कितने 40। तो ये दोनों में आपको कॉम्पोजिशन मिलेगा। अब जो गवर्नर है, गवर्नर, गवर्नर क्या करेंगे? गवर्नर एक सदस्य को, एक सदस्य को, एक मेंबर को, एंग्लो इंडियन जो होगा उसको नॉमिनेट करेंगे, एक एंग्लो इंडियन को नॉमिनेट करेंगे। I hope आप लोग अब समझ रहे हो nomination क्या होता है और एंग्लो इंडियन कौन होते हैं, क्योंकि मैंने पार्लियामेंट में समझाया है। लेकिन अब ये provision रिपील हो चुका है, ये अब रिपील हो चुका है। अब गवर्नर किसी एंग्लो इंडियन को नॉमिनेट नहीं करते जनवरी 2020 से। ठीक है, यहाँ पे भी कुछ सदस्य आर्ट कल्चर के हिसाब से सेलेक्ट होते थे, नॉमिनेट होते थे, वो होते रहते हैं, जैसे राज्यसभा में होते हैं ऐसे ही यहाँ भी one sixth member, one sixth member Rajya Sabha में 12 मेंबर्स थे, यहाँ 1/6 मेंबर्स जो है वो आर्ट के बेस पे, सोशल साइंस के बेस पे, ठीक है, सोशल सर्विस के बेस पे, लिटरेचर के बेस पे, इन बेसिस पे 1/6 मेंबर गवर्नर के द्वारा नॉमिनेट होते थे, होते हैं, होते रहेंगे। लेकिन यहाँ पे जो एक एंग्लो इंडियन नॉमिनेट होता था उसको रिपील कर दिया गया है। ठीक है, ये बातें आपको समझ आ गई। Legislative assembly के अंदर जो election होता है वो डायरेक्ट election होता है, डायरेक्ट election होता है, ठीक है, डायरेक्ट election होता है। लेकिन Legislative council में इनडायरेक्ट election होता है।
यानी हम लोग वोट नहीं करते, कोई और ही वोट करता है। अब कौन वोट करता है उसको अभी समझेंगे, पर पहले कुछ और बातें जान लो। election करवाता कौन है? Legislative assembly के और Legislative council के election कौन करवाता है? Election कमीशन ऑफ इंडिया इनके भी election कराता है और election कमीशन ऑफ इंडिया इनके भी election करवाता है। ठीक है, अब दोनों का ड्यूरेशन कितना है? Legislative assembly का और काउंसिल का ड्यूरेशन कितना है? Legislative assembly बिल्कुल उसी तरीके से लोकसभा की तरह फाइव इयर्स इनका ड्यूरेशन होता है, लेकिन इमरजेंसी के वक्त इनका ड्यूरेशन बढ़ा भी सकते हैं। जैसे लोकसभा में इमरजेंसी के वक्त एक साल एक्सटेंड हो जाता था टेन्योर, ऐसे ही यहाँ भी एक बार में एक साल एक्सटेंड हो सकता है टेन्योर अगर इमरजेंसी देश में लगी हुई है। वैसे पांच साल इनका टेन्योर है। Legislative council राज्यसभा की तरह एक परमानेंट चैम्बर है। क्या है? एक परमानेंट हाउस है, परमानेंट चैम्बर है, यानी हर दो साल के बाद वन थर्ड मेंबर रिटायर हो जाएंगे। हर दो साल के बाद वन थर्ड मेंबर रिटायर हो जाएंगे, बिल्कुल उसी तरीके से जैसे राज्यसभा के अंदर मेंबर्स रिटायर हुए थे। ठीक है, तो ये हम लोगों ने डिफरेंस समझ लिया दोनों के बीच में। एक बार इन चीजों पे हम ध्यान दे लेते हैं। स्ट्रेंथ क्या बताई गई? मैक्सिमम 500 और मिनिमम 60। फिक्स नहीं की ना कि इस राज्य में इतनी ही होगी, इस राज्य में इतनी ही होगी, उन्होंने मैक्सिमम और मिनिमम का रेंज बता दिया। अब ये जो फिक्स है ये कौन करेगा? पॉपुलेशन साइज के अकॉर्डिंग इसको फिक्स कौन करेगा? इसको फिक्स करने का काम होगा आपकी पार्लियामेंट का। यानी पार्लियामेंट बताएगा इस राज्य में कितनी सीटें हो सकती है, इस राज्य में कितनी सीटें हो सकती है, पार्लियामेंट इस बात को बताएगा। कॉन्स्टिट्यूशन ने बस आपको मैक्सिमम और मिनिमम साइज दे दिया है। लेकिन अरुणाचल प्रदेश, सिक्किम और गोवा, यहाँ पे मिनिमम फिक्स है थर्टी। मिजोरम, नागालैंड, यहाँ पे फोर्टी एंड फोर्टी सिक्स, मिजोरम में फोर्टी, नागालैंड में फोर्टी सिक्स, यानी कुछ राज्य ऐसे हैं जहां पे साठ से कम सीट भी चली जाती है due to their population size. Nominated member के बारे में बताया, गवर्नर एक एंग्लो इंडियन को नॉमिनेट करते थे लेकिन अब नहीं करते। कॉम्पोजिशन ऑफ काउंसिल, काउंसिल के बारे में मैंने आपको बताया कि काउंसिल में मैक्सिमम कितने होंगे, मिनिमम फोर्टी और मैक्सिमम जो है one third of legislative assembly. Maximum कितने होंगे, one third shall not exceed one third of total member of legislative assembly. Legislative assembly में साठ मेंबर हैं, मान लीजिए किसी legislative assembly में मान लीजिए हंड्रेड मेंबर्स है या मैं कहूँ वन ट्वेंटी मेंबर्स हैं, तो यहाँ पे वन थर्ड कर दो उसका फोर्टी आ जाएंगे Legislative council में। ठीक है, मिनिमम फोर्टी होंगे और maximum one third of legislative assembly होंगे। ठीक है, इस बात को याद रखना। अब आगे कौन कौन इनको वोट देता है, कौन कौन इनको वोट देता है? देखो जो Legislative council है उसके वन थर्ड मेंबर एमएलए के द्वारा चुने जाते हैं, मेंबर ऑफ लोकल बॉडी, यानी जो वहां की पंचायतें या म्यूनिसिपैलिटीज हैं वो लोग election में हिस्सा लेते हैं। फिर वन थर्ड को एमएलएज वोट करते हैं, वन सिक्स्थ को गवर्नर नॉमिनेट करते हैं, वन ट्वेल्थ को ग्रेजुएट नॉमिनेट इलेक्ट करते हैं और वन ट्वेल्थ को टीचर्स इलेक्ट करते हैं। मैं आपको आसान करके ये बता दूं कि जो Legislative council है, मैंने क्या कहा, वो इनडायरेक्टली इलेक्टेड होता है। तो कौन-कौन उसके अंदर हिस्सा लेता है? आप ऐसा करो, एक के तीन टुकड़े कर दो, ठीक है, एक के वन थर्ड, वन थर्ड और वन थर्ड, ठीक है। वन थर्ड के फिर दो टुकड़े कर दिए हमने, वन सिक्स, वन सिक्स, ठीक है। फिर इस वन सिक्स के हमने टुकड़ा कर दिया वन ट्वेल्व, वन ट्वेल्व, इस तरीके से। अब देखो वन थर्ड मेंबर जो है वो एमएलए, जो मेंबर ऑफ legislative assembly है, वो वोट करेंगे। तो यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है वन थर्ड मेंबर जो है वो एमएलए, वन थर्ड मेंबर एमएलए, ठीक है। फिर वन थर्ड मेंबर, जो ये वन थर्ड मेंबर है मेंबर ऑफ लोकल बॉडी, जो लोकल बॉडी म्यूनिसिपैलिटी, नगर पालिका, नगर निगम, इनके जो मेंबर्स हैं वो वोट देंगे, ठीक है। फिर वन सिक्स्थ मेंबर जो है गवर्नर नॉमिनेट करते हैं, गवर्नर नॉमिनेट करते हैं। जैसे राज्यसभा में बारह मेंबर्स को नॉमिनेट करते थे, ऐसे यहाँ वन सिक्स्थ मेंबर को नॉमिनेट करते हैं, ठीक है। उसके बाद, उसके बाद जो वन ट्वेल्थ मेंबर है और वन ट्वेल्थ मेंबर है, इनको टीचर्स करते हैं, सेकेंडरी लेवल के टीचर्स होने चाहिए गवर्नमेंट स्कूल के, और इनको ग्रेजुएट्स करते हैं, ठीक है। स्नातक स्तर के जो टीचर्स होते हैं, प्रोफेसर होते हैं, वन ट्वेल्थ मेंबर को वो वोट देते हैं। तो इस तरीके से one third, one third, one sixth, one twelfth, one twelfth, इस तरीके से Legislative council इनडायरेक्टली इलेक्ट होता है। हम लोग हिस्सा नहीं लेते इनके election में, तो इनके election की भी बातें हो गई, ठीक है। ये हमने बातें समझी। उसके बाद ड्यूरेशन क्या रहता है, ये मैंने आपको बताया कि फाइव इयर्स रहता है। फर्स्ट मीटिंग जब से होती है तब से फाइव इयर्स तक इसका ड्यूरेशन रहता है, लेकिन इमरजेंसी में इसको एक्सटेंड कर सकते हैं एक बार में एक साल के लिए, ठीक है, एक साल के लिए इसको एक्सटेंड भी कर सकते हैं। काउंसिल का ड्यूरेशन, ये कॉन्टिन्यूइंग चैम्बर है, परमानेंट हाउस है, मैंने आपको बताया, ठीक है, ये परमानेंट हाउस है। इसके one third member every second year retire हो जाएंगे, one third member every second year retire हो जाएंगे, बिल्कुल उसी तरीके से जैसे, जैसे राज्यसभा में होता था, ठीक है। अब इनके मेंबर्स का क्वालिफिकेशन बता देती हूँ मैं, क्वालिफिकेशन क्या-क्या होता है। Legislative assembly का अगर आपको मेंबर बनना है तो लोकसभा की क्वालिफिकेशन याद कर लीजिए। मिनिमम एज कितनी होनी चाहिए, ट्वेंटी फाइव।
आप सिटीजन ऑफ इंडिया होने चाहिए। ये लोकसभा में था, यही legislative assembly विधानसभा में है। Legislative council में मिनिमम एज आपकी थर्टी होनी चाहिए, थर्टी इयर्स ऑफ एज होना चाहिए, ठीक है, और आप भारत के नागरिक होने चाहिए। ये Legislative council का है जो बिल्कुल राज्यसभा जैसा है। तो यहाँ पे ये बातें लिखी हुई है। क्या कह रहा है ये? कह रहा है कि election कमीशन अपने बिहाफ पे इसको ओथ दिलवाते हैं इन मेंबर्स को, ठीक है, और क्वालिफिकेशन यहाँ पे बताया हुआ है। और यहाँ पे क्या कहा हुआ है कि Legislative council की जो क्वालिफिकेशन है आप देख सकते हैं, थर्टी इयर्स ऑफ एज है, सिटीजन ऑफ इंडिया है, और nomination किस किस बेस पे गवर्नर करते हैं? Art, literature, science, social service, cooperative movement के बेस पे। कोऑपरेटिव मूवमेंट राज्यसभा के nomination में इंक्लूड नहीं होता था, लेकिन Legislative council में nomination करते वक्त गवर्नर जो है वो कोऑपरेटिव मूवमेंट के को जो जो जिसने भी चलाया है कोई कोऑपरेटिव मूवमेंट और अच्छे स्तर पे, मतलब उस राज्य का अच्छा खासा नाम हुआ है, पहचान बनी है, तो उस व्यक्ति को भी नॉमिनेट कर सकते हैं Legislative council में, ठीक है। इसके बाद अब ये सवाल का आंसर ना आपको थोड़ी देर बाद समझ आएगा। अब हम ये देखेंगे कि बिल कैसे पास होंगे। बिल्कुल आसान है सब कुछ, कुछ भी नहीं है। मैं पहले ऑर्डिनरी बिल के केस में आपको बताती हूँ। ऑर्डिनरी बिल के केस में आपको बताती हूँ। मान लीजिए कोई मैटर legislative assembly से गया, कोई बिल legislative assembly से पास हुआ, पास होके वो Legislative council के पास जाता है। अगर Legislative council उसको एक्सेप्ट कर लेती है तो वो गवर्नर के पास जाएगा और वो एक एक्ट बन जाएगा। ये तो सिंपल है। अब मान लीजिए legislative assembly से कोई बिल पास हुआ, वो Legislative council ने रिजेक्ट कर दिया, ठीक है, रिजेक्ट कर दिया, तो क्या होगा? Legislative council के पास थ्री मंथ्स का टाइम होता है एक्सेप्ट या रिजेक्ट करने का। थ्री मंथ्स के बाद वो फिर से मैटर जो है वो legislative assembly में आ जाएगा। अब legislative assembly विद और विदाउट अमेंडमेंट, विद और विदाउट अमेंडमेंट अगर उस बिल को फिर से काउंसिल के पास भेजती है, फिर से उसको काउंसिल के पास भेजती है, तो अब इसके पास एक्स्ट्रा एक मंथ का टाइम है हाँ या ना करने का। कितना? एक्स्ट्रा एक मंथ का टाइम है हाँ या ना करने का। अब काउंसिल रिजेक्ट करे, एक्सेप्ट करे, कुछ भी कहे, कोई मैटर नहीं करता, legislative assembly का डिसीजन ही फाइनल माना जाएगा। मैंने क्या कहा कि वहां पे तो हमने क्या देखा था यूनियन गवर्नमेंट में, लोकसभा के बाद अगर कोई ऑर्डिनरी बिल राज्यसभा पास नहीं कर रहा है तो जॉइंट सेशन हो जाता था, क्योंकि राज्यसभा की मंजूरी जरूरी है ऑर्डिनरी बिल में। लेकिन यहाँ क्या है, ऐसा कुछ नहीं है। तीन महीने पहले वक्त देते हैं कि हाँ या ना कर दो, अगर नहीं कर रहे, ठीक है, आपने वापस भेज दिया उस बिल को तीन महीने के बाद, अब क्या होगा, अब आपको फिर से जो बिल मिलेगा उसमें आपको एक महीने का वक्त दिया जा रहा है, या तो हाँ कर दो, नहीं तो ना भी करोगे तो कोई फर्क नहीं पड़ता, वो बिल पास ही माना जाएगा। यानी काउंसिल मैक्सिमम फोर मंथ्स तक किसी भी बिल को डीले कर सकती है, इससे ज्यादा इसके पास पावर नहीं है। इसलिए इसको सेकंड हाउस ना कह के सेकेंडरी हाउस कहते हैं, जबकि राज्यसभा सेकंड हाउस है, इसको सेकंड हाउस ना कह के सेकेंडरी हाउस कहा जाता है। मनी बिल के केस में क्या होता है? मनी बिल के केस में, मनी बिल के केस में क्या होगा, ये बिल लेजिस्लेट, अच्छा मैं एक और बात आपको बता रही हूँ, ऑर्डिनरी बिल के केस में ही अगर कोई बिल Legislative council से पास हो रहा है, Legislative council ने भेजा legislative assembly को, legislative assembly रिजेक्ट करेगी तो वो रिजेक्ट हो जाएगा, एक्सेप्ट करेगी तो वो एक्सेप्ट हो जाएगा। मतलब फाइनल पावर असेंबली के ही पास होती है। अगर कोई बिल यहां से चल रहा है असेंबली से, तो ये मैक्सिमम फोर मंथ्स तक उसको डीले कर सकती है काउंसिल। लेकिन अगर कोई बिल काउंसिल से चला है तो असेंबली का डिसीजन फाइनल होता है, वो रिजेक्ट कर रहे हैं तो रिजेक्ट हो जाएगा, एक्सेप्ट कर रहे हैं तो एक्सेप्ट हो जाएगा। मनी बिल के केस में क्या होता है? मनी बिल के केस में, मनी बिल के केस में होता है स्टूडेंट्स, जैसे यूनियन में मनी बिल केवल लोकसभा ही इंट्रोड्यूस कर सकती है, बिल्कुल उसी तरीके से यहाँ भी legislative assembly से ही इंट्रोड्यूस होगा। फिर वो बिल काउंसिल में जा रहा है, काउंसिल के पास फोर्टीन डेज का टाइम है उसको एक्सेप्ट करने का, उसको रिजेक्ट करने का, उसको रिकंसीडर करने का, कुछ भी कहो कोई फर्क ही नहीं पड़ता, ये कुछ भी कहे, वो बिल legislative assembly ने पास किया है तो उसको पास ही मानेंगे। बिल्कुल उसी तरीके से जैसे राज्यसभा के पास मैक्सिमम चौदह दिन का टाइम होता है, वो हाँ ना कुछ भी कहे कोई फर्क नहीं पड़ता, लोकसभा का डिसीजन फाइनल है। इसी तरीके से मनी बिल के केस में legislative assembly का डिसीजन जो है वो फाइनल है। ठीक है, तो ये बातें आपने समझी, ये सब बातें मैंने आपको बता दी हैं। ठीक है, मनी बिल के केस में क्या होता है वो भी बता दिया। यानी Legislative council की पावर राज्यसभा से बहुत कम है, इसीलिए इसको सेकंड हाउस ना कह के सेकेंडरी हाउस कहते हैं। बाकी ये सब कुछ हमने देखा कि जो लोकसभा और legislative assembly का election है वो बिल्कुल सेम होता है। प्रिजाइडिंग ऑफिसर जैसे लोकसभा और राज्यसभा में होते हैं, यहाँ भी होते हैं। Quorum, prorogue, summon, privileges, reading of the bill, ये बिल्कुल उसी तरीके से होते हैं स्टेट में जैसे यूनियन गवर्नमेंट में होते हैं। बिल्कुल उसी तरीके से वही सिमिलैरिटीज हैं सारी, जैसे टेन्योर होता है बिल्कुल सिमिलर है सब कुछ जैसे हमने यूनियन गवर्नमेंट को पढ़ा था। तो फिर से यहाँ पढ़ने का कोई फायदा नहीं है। आप लोग इस क्वेश्चन का आंसर देंगे। Consider the following statement, UPSC 2015 का है। The legislative council of a state in India can be larger in size than half of the legislative assembly of a particular state. Legislative assembly की 50% से ज्यादा बड़ा Legislative council नहीं हो सकता। दूसरी स्टेटमेंट कह रहा है the governor of the state nominates chairman of legislative council. Legislative council के चेयरमैन को गवर्नर नॉमिनेट करते हैं।
आपको बताना है करेक्ट कौन सा है, one only, two only, both one and two, neither one not. अब जो बातें मैंने आपको नहीं बताई है, presiding officer, governor, chairman, speaker, वो बिल्कुल उसी तरीके से है जैसे यूनियन गवर्नमेंट की है। ठीक है, तो उम्मीद करती हूँ आप लोग इसका आंसर बिल्कुल सही देंगे। Thank you so much, take care, bye bye.